डियर स्टूडेंट्स, रक्त समूह से संबंधित एग्जाम में कई तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, तो आज हम उन्हीं क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। मैं आपको कुछ एग्जाम्पल से इनको सॉल्व करवाऊँगी और फिर आपको एक टेबल जो है उसमें एक्सप्लेन किया हुआ है मैंने कि किस तरह से blood groups क्या-क्या हो सकते हैं, उनसे संभावित रक्त समूह कौन-कौन से संतति में उत्पन्न होंगे। तो कुछ एग्जाम अभी पहले स्टार्टिंग में मैं आपको सॉल्व करवा रही हूँ और फिर उन टेबल्स को आप अपने आप सॉल्व करिएगा ताकि आपको खुद को भी पता चलेगा कि हम लोगों को कितना समझ में आया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम। जो फर्स्ट क्वेश्चन हमारा वो है, यदि पिता का रक्त समूह ए बी है तथा माता का रक्त समूह ओ है तो उत्पन्न संतति में कितने प्रतिशत पुत्रों के रक्त समूह ओ होंगे? अब ये क्वेश्चन जो है पुत्रों से रिलेटेड है कि पुत्रों में कितने, हो सकता है पुत्रियों से रिलेटेड भी आ सकता है क्वेश्चन, हो सकता है सिर्फ संतति में कौन-कौन से रक्त समूह होते हैं, तो इस तरह से भी आता है। यानी ये एक क्वेश्चन अलग-अलग तरीके से पूछा जाता है। ठीक है, तो हम किस इसको सॉल्व करने का बहुत ही आसान सा तरीका है। सबसे पहले हम पिता का रक्त समूह लिखेंगे। तो पिता को हम रिप्रेजेंट करते हैं एक्स वाई से, तो एक्स वाई है और एक्स के ऊपर हम लिख लेंगे ए और वाई के ऊपर हम लिख लेंगे बी। माता जो है उसका रक्त समूह क्या है, ओ है, तो माता को हम रिप्रेजेंट करते हैं एक्स एक्स से, तो हम उनके ऊपर लिख देंगे ओ इस तरह से। अब हम इनसे क्या बनाएँगे, गैमेट्स बनाएँगे। इनको अलग करेंगे तो एक एक्स ए के साथ आ जाएगा और वाई के साथ में बी आ जाएगा। इसी तरह हम इसको सेपरेट करेंगे तो एक्स के साथ में ओ और ये एक्स के साथ में ओ, यानी ये तो पिता का है रक्त समूह और ये है माता है। अब देखिए यहाँ पर हम क्रॉस करवाएँगे तो ये इसके साथ क्रॉस होगा, फर्स्ट वाला फर्स्ट वाले के साथ क्रॉस होगा तो क्या आ जाएगा, X A and X O. Then ये वाला फर्स्ट जो है इसके सेकंड के साथ आएगा तो ये हो जाएगा X A X O. Then ये वाला इसके साथ क्रॉस करवाएँगे तो बन जाएगा X O Y B and ये वाला क्रॉस करवाएँगे हम इसके साथ में तो ये हो जाएगा एक्स ओ वाई बी। अब अगर हम देखें तो देखिए ये वाला जो है ये है पुत्री, because x x है, ये पुत्री पुत्र क्योंकि एक्स वाई है और ये भी है पुत्र।
अब अगर हम यहाँ देखें तो ब्लड ग्रुप हो जाएगा ए, यहाँ पर ए, यहाँ पर हो जाएगा बी और यहाँ पर बी, क्योंकि ओ जो होता है वो अप्रभावी प्रकृति का होता है। इसके बारे में मैंने पहले वाले लेक्चर में आपको एक्सप्लेन किया है। अगर आपने वो मेरे वीडियो नहीं देखे तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं उसका लिंक सेंड कर दूंगी, आप वहां से इसको देख लीजिएगा। तो देखिए यहाँ पर अगर हम देखें तो क्वेश्चन के हिसाब से यहाँ पर देखो कितने प्रतिशत पुत्रों के रक्त समूह ओ होंगे, कितने प्रतिशत पुत्रों के। अगर हम सिर्फ पुत्रों की बात करते हैं तो पुत्र में रक्त समूह सिर्फ बी आ रहा है, तो ओ तो आ ही नहीं रहा है, तो it means zero percent, क्योंकि यहाँ पे ओ के रक्त समूह, पुत्रों के रक्त समूह ओ तो है ही नहीं, सिर्फ बी है। अगर ये क्वेश्चन इस तरह से आता कि कितने प्रतिशत पुत्रों के रक्त समूह ए होंगे, तो उसका आंसर भी क्या होगा, जीरो, because पुत्र के रक्त समूह सिर्फ बी है, यहाँ पर ए भी नहीं है। अगर ये क्वेश्चन इस तरह से आता कि कितने प्रतिशत पुत्रों के रक्त समूह बी होंगे, तो हंड्रेड परसेंट, क्योंकि पुत्र जो है उन वो कितने बी बी दोनों ही हैं, तो मतलब हंड्रेड परसेंट होंगे। तो इस तरह से अगर ये क्वेश्चन पुत्रियों से रिलेटेड आता कि कितने प्रतिशत पुत्रियों के रक्त समूह जो होंगे वो बी होंगे, तो जीरो, क्योंकि पुत्रियों में बी आ, आ ही नहीं रहा। कितने प्रतिशत पुत्रों के रक्त समूह ओ, पुत्रियों के रक्त समूह ओ होंगे तो भी जीरो होगा, because पुत्रियों के ए आ रहा है। तो यहाँ पर इस तरह से हम इन क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हैं। ये क्वेश्चन इस तरह से भी आता है कि आ, पिता का रक्त समूह ए भी है, माता का रक्त समूह ओ है, तो संतति में कौन कौन से रक्त समूह हो सकते हैं, तो कौन कौन से हो सकते हैं संतति। अब यहाँ पर पुत्र और पुत्री नहीं दे रखा है, सिर्फ इतना दे रखा है कि संतति में कौन कौन से रक्त समूह हो सकते हैं, तो कौन से हो सकते हैं, ए एंड बी जो है वो रक्त समूह हो सकते हैं। चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि यदि माता का रक्त समूह ए है तथा पिता का रक्त समूह ओ है, तो कितने प्रतिशत पुत्रियों के रक्त समूह ए हो सकते हैं। अब देखिए माता का रक्त समूह, तो सबसे पहले हम माता को एक्स एक्स से लिखते हैं। रक्त समूह क्या है, ए, तो ए और ओ लिख दिया हमने। पिता का रक्त समूह क्या है, ओ, तो पिता का एक्स वाई और ओ है, तो यहां पर हम दोनों तरफ ओ लिख दिया। अब यहां से गैमेट्स बनाएंगे, एक एक्स के साथ में ए आ जाएगा और एक एक्स के साथ में ओ आ जाएगा, दूसरे एक्स के साथ में ओ और यहाँ वाई के साथ में ओ, यानी ये तो है माता और ये है पिता। अब इसको हम क्रॉस करवाएंगे इससे, तो ये हो जाएगा एक्स ए एक्स ओ। उसके बाद में इसको क्रॉस करवाएंगे इससे, तो एक्स ए वाई ओ।
फिर हम इसको करवाएंगे इससे cross, then X O X O, और फिर हम इसको करवाएंगे इसके साथ क्रॉस, तो आ जाएगा एक्स ओ वाई ओ। यानी ये तो हो गई पुत्री, ये हो गया पुत्र, ये हो गई पुत्री और ये हो गया पुत्र। अब अगर हम रक्त समूह देखें तो ए, इसमें भी ए, ओ यानी ओ, यानी अगर इस क्वेश्चन में हम लोग देखें तो माता का रक्त समूह तो ए है और पिता का रक्त समूह है ओ, तो संतान जो होगी उनके रक्त समूह की संभावना क्या हो जाएगी, ए और ओ दोनों। अब अगर पुत्रियां हैं तो पुत्रियों में रक्त समूह ए भी हो सकता है और ओ भी हो सकता है, और पुत्र है तो उनमें भी रक्त समूह ए भी हो सकता है और ओ भी हो सकता है। तो पुत्रियों के रक्त समूह ए हो सकते हैं, तो कितने प्रतिशत पुत्रियों के, कितने, क्योंकि पुत्रियों के रक्त समूह देखो एक तो है पुत्री का रक्त समूह ए और एक है ओ, यानी 50% पुत्रियों के रक्त समूह ए हो सकते हैं और 50% पुत्रियों के रक्त समूह क्या हो सकते हैं, ओ। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, 50% पुत्रियों के रक्त समूह ए हो सकते हैं। तो इस तरह से इन क्वेश्चंस को हम लोग सॉल्व कर सकते हैं। एक तरफ माता के और पिता के रक्त समूह जो है उनके क्रोमोसोम्स के ऊपर उनके एंटीजन्स को रिप्रेजेंट करके और फिर गैमेट्स बना करके और फिर उनको क्रॉस करवा करके हम इस तरह से अलग-अलग तरीके से पूछे जाने वाले एग्जाम में सारे क्वेश्चंस जो है इस मेथड से सॉल्व कर सकते हैं।
तो चलिए आइए हम देखते हैं कि पेरेंट्स के जो ब्लड ग्रुप है उनके बेस पे बच्चों के कौन-कौन से संभावित रक्त समूह हो सकते हैं। तो मैंने एक ये सारणी बना रखी है टेबल, जिसमें आप देख सकते हैं मैंने एक तरफ पिता और माता के रक्त समूह लिखे हैं और दूसरी तरफ जो बच्चे हैं उनमें संभावित रक्त समूह कौन-कौन से हो सकते हैं उनको बताया है। तो देखिए जो फर्स्ट है पिता है, तो पिता का रक्त समूह ओ है, माता का ओ है, तो बच्चों में भी ओ होगा रक्त समूह। सेकंड है पिता का जो है ओ है, माता का ए है, तो बच्चों में क्या आएंगे, ओ और ए। थर्ड जो दे रखा है पिता का ओ माता का बी, तो बच्चों में ओ और बी रक्त समूह आएगा। फोर्थ है पिता का ओ माता का ए बी, तो बच्चों में ए और बी आएगा। फिफ्थ जो है पिता का ए माता का ए, तो ए और ओ। इन क्वेश्चंस को आप बिल्कुल वैसे ही सॉल्व करिएगा जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया है। आप एक एक करके इनको एक्स एक्स और एक्स वाई के ऊपर इनके जो जीनोटाइप है, मतलब ए और बी जो हैं ग्रुप्स को, उनको लिख करके और फिर इनको सॉल्व करिएगा तो आपसे सारे क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे और ये रक्त समूह जो है ये भी सारे मैच होंगे। तो एक एक करके आप इनको सॉल्व करिएगा तो आपसे इजीली हो जाएंगे। अब पिता की जगह माता भी हो सकता है, माता की जगह पिता भी हो सकता है, तो आप इनको रिवर्स करके भी सॉल्व कर सकते हैं। और ये क्वेश्चन इतने इंपॉर्टेंट है कि हर तरह के कंपटीशन एग्जाम्स, यहाँ तक कि RAS, IAS, उनमें भी इन क्वेश्चंस को कई बार पूछा गया है। तो सिक्स जो है वो ए और बी, तो संतति में ओ, ए, बी और ए बी ए। सेवन है ए, A B, then A B and A B. Eighth है पिता में बी, माता में भी बी और बी और ओ संतति में। नेक्स्ट है पिता में बी, माता में ए बी, तो संतति में ए बी और ए बी। और लास्ट दे रखा है पिता में ए बी और माता में भी ए बी, तो संतति में ए बी और ए बी। तो इस तरह से हम लोग इनको क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हैं।